तो आज मैं बनाने जा रही हूँ DIY उडन प्लैंक होल्डर्स तो उसके लिए मैंने लिया है पुराना उडन प्लैंक्स जूट रोप और एक्राइलिक वाइट कलर आपके पास कौन सा उडन प्लैंक्स लगड़ी का टुकड़ा मिल जाएगा आपके ले सकते हो नहीं तो आप यूज़ कर सकते हों मैं इसको पुरा बेस कोट और में कोट दोनों वाइटी रख दोंगी अग्याट पैंटिंग इस डन अभी आम इसको ड्राइ होने रख देंगे तो अभी हांगर्स बनाने के लिए दोनों साइड में उजूट रोप यूज़ कर रही हो आपकोई भ यूज़ कर दोनों को फोल्ड करके नॉट डाल देना है एड दी एंड जैसे में वीडियो में दिखा रही हूं आपको नॉट डाल देना है टाइटली मेक शूर कि वो खुले ना हम प्लांक्स हो उसके अंदर अड़्जस करने के बाद खुलना नाई चाहिए सो केरफुली आप नॉट फिक्स करदों अभी हम इसमें प्लांक्स फिक्स करेंगे करेंगे और जो क्लीन है उसको उपर साइट करेंगे आप देख सकते हो नॉट करें सो मैं प्लांक के नीचे ली हूं और इसको आइसे ही छोड़े तो प्लांक गिरने का चांसास रहता है नॉट के रहें हुआ है और एक राउंड करना है हमको आप को नेचे लेजिए और got two नीचे सेलेना है सो झीच्परा और थोड़ा अइसा प्रेस करकर उसको निचे रोप दोनों साइड ये टाइट कर लीजिए और साइड्ट हटा दीजें, so this is the holder ready, ऐसा टाइट करने से वो टाइट होके बैटेगा और ऐसा साइड में भी नहीं हिलेगा, so this is the final look, आप इसके ऊपर कोई भी शोपीस रख सकते हो, प्लाइट्स रख सकते हो, कुछ भी रख सकते हो, जो आपके वाउल को अच्छा लुप देगा, so मैंने आपे plants रखी हो, अपने indoor plants, आप कोई भी शोपीस रख सकते हो, फ्लावर पॉट्स रख सकते हो, anything, और इसको और सजाने के लिए फेरी लाइट आप यूज़ कर सकते हो, so if you like my video, hit the like button, subscribe to my channel, comment down below,